हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। आज जिस टॉपिक पे हम लोग बात करने जा रहे हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, एक टॉपिक है जिसमें क्वेश्चंस इजी होते हैं अगर आप लोगों को इसका लॉजिक पता होगा कि किस तरीके से इसको सॉल्व करते हैं। फिगरल एनालॉगी के बारे में आजकल आज हम लोग इस टॉपिक पे बात करेंगे। जो लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। Ssc के अगर मैं बात करूं तो सीजीएल, सीएचएसएल में आप लोगों को क्वेश्चन जो है वो देखने को मिल जाता है इस एक पर्टिकुलर टॉपिक पे। रीजनिंग सेक्शन में आईबीपीएस में इस तरीके के क्वेश्चंस कम पूछे जाते हैं, सीसैट में भी आपको ये कम दिखेगा, लेकिन JKPSI के जो एग्जाम्स हुए थे या जो JKSSB के जनरल मेंटल एबिलिटी है इसमें आपको ये देखने को मिलते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले एक बार नजर डाल देते हैं हम लोग सिलेबस के ऊपर। तो ये एक जनरलाइज सिलेबस आया था जो हमारा VLW के एग्जाम का था, पंचायत सेक्रेटरी का था। और अगर मैं बात करूं सीजीएल की, कॉमन ग्रेजुएट लेवल एग्जाम जो होते हैं उसका भी सिलेबस बहुत हद तक यहीं तक रही यही रहता है। तो अभी तक हम लोगों ने जो चीजें कर दी हैं इस सेक्शन में, रीजनिंग की बात करूं तो सिमेंटिक एनालॉगी को हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में देखा था। आज हम लोग फिगरल एनालॉगी के ऊपर बात करें, नेक्स्ट में हम लोग नंबर, नंबर एनालॉगी और सिंबॉलिक एनालॉगी को करेंगे। और इस पे आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं आपको एक से दो क्वेश्चंस तो जरूर पेपर में देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। तो इसके साथ फिर हम क्लासिफिकेशन पे जाएंगे, हमारा ये पार्ट खत्म हो जाएगा, फिर आगे मूव करेंगे। टेस्ट के लिए आप लोगों को तैयार करना है अपने आप को। रीजन क्या है तो ये आप लोगों के सामने था हमारा Mock Test शेड्यूल। सितंबर महीने में जो आपके Finance अकाउंट असिस्टेंट के ये फ्री टेस्ट हैं हमारी ऐप पे अपलोडेड हैं, आप लोग इनको अटेम्प्ट कर सकते हैं। 2000 से ज्यादा लोगों ने इसको अभी तक अटेम्प्ट कर दिया है। आप लोग खुद की परफॉर्मेंस को एनालाइज कर सकते हैं। इसके बाद एक आपका इंप्रूवमेंट लेक्चर जो था अपने आप की इंप्रूवमेंट चेक करने के लिए, ये 9 और 10 तारीख को रखा गया था। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं VLW का भी टेस्ट रखा गया है 16 तारीख को। कल आपको FAA का थर्ड टेस्ट मिल जाएगा और FAA का आपको एनालिसिस वीडियो भी आज मिल चुका है। आप लोग इसको अटेम्प्ट कर सकते हैं अपनी इंप्रूवमेंट को कॉन्टिन्यूसली। आपको मैं बता रहा हूं कि आपको फोकस करना है खुद के ऊपर और इंप्रूवमेंट के ऊपर आपका टारगेट होना चाहिए कि हर एक टेस्ट के बीच में जो गैप है आप लोग कितनी इंप्रूवमेंट कर रहे हैं, यही आपका एक अल्टीमेट गोल इस समय होना चाहिए। और जो VLW की तैयारी करें आपको बता दूं ये Complete Course आपको हमारी ऐप पे मिल जाएगा। आप लोग इस ऐप इसको ऐप से अवेल कर सकते हैं। और जो JKPSI के बच्चे हैं और जो Finance अकाउंट असिस्टेंट के बच्चे हैं, आप लोगों के लिए स्पेसिफिक 20-20 Mock Test की एक अलग अलग सीरीज निकाली है। वहीं JKPSI के लिए आपको एक Complete Course भी मिल जाएगा जिसमें सारा का सारा अपडेटेड कंटेंट आपको मिल जाएगा, उसमें आपको Mock Test भी इंक्लूडेड होंगे। ये आप लोग हमारी ऐप से कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। सबसे पहला क्वेश्चन ही आपको यहाँ पे ये चैप्टर क्लियर कर देगा। अभी तक बात करेंगे लेक्चर को शुरू करने से पहले मैंने आपको जब एनालॉगी पढ़ाया था लास्ट लेक्चर में, सिमेंटिक एनालॉगी के बारे में मैंने आपको बताया था, 25 के करीब करीब मैंने आपको केसेस बताए थे। लेकिन उससे भी पहले मैंने एक चीज आपको बताई थी कि ये एनालॉगी होती क्या है।
ये क्या होता है बेसिकली, हम लोगों ने जब लास्ट लेक्चर को डिस्कस किया था, ये दिखाता है एक रिलेशन किस किस के बीच में, ये रिलेशन होता है पहले दो के बीच में। अब यहां पे आपको सिमेंटिक एनालॉगी में हम लोगों ने देखा था, आपको मैथ के क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, आपको रीजनिंग के भी पूछे जाते हैं, आपको जनरल इंटेलिजेंस जो आपकी आ जाती है करेंसी कैपिटल की फॉर्म में हो गया, या टूल किस तरीके से यूज होता है, कौन सी मशीन क्या मेजर करती है, तो ये चीजें आपको देखने को मिली। वही फिगरल एनालॉगी की अगर मैं बात करूं, इसमें कुछ चीजें आपको एक्स्ट्रा जो है वो देखने को मिलेंगी। अब पहला क्वेश्चन यहाँ पे है, आप में से बहुत सारे बच्चे इसको पहले ही अटेम्प्ट में लिख देंगे, पेपर में आएगा हंड्रेड परसेंट आप इसको सॉल्व करेंगे, लेकिन आपको आंसर में अभी भी मैं बता देता हूं मिलेगा माइनस जीरो पॉइंट टू फाइव, और यहीं पे आपको इसी क्वेश्चन से सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। अब आपके सामने ये है, आप लोग यहाँ पे रिलेशन बनाने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, आप लोगों को मैं बताता हूँ कि अभी आप लोग क्या सोच रहे हैं, और बहुत सारे बच्चे कमेंट बॉक्स में भी लिख देते हैं, ई के बाद एफ आता है, एच के बाद क्या आता है आई, और आपको ऑप्शन में दिखेगा, आप लोग इसको मार्क कर देंगे और ये आपका गलत हो जाएगा। फिगरल एनालॉगी में ये चीज नहीं होती है। पहला पॉइंट आपको यहां पे याद रखना है। अब मैंने आपको क्या बताया था, आप थोड़ा ध्यान देना, आपको चीजें क्लियर हो जाएंगी। फिगरल एनालॉगी में सेम एनालॉगी की तरह हमें रिलेशन फाइंड करना है किन दो के बीच में, इन दोनों के बीच में। लेकिन यहाँ पे जरूरी नहीं क्या है कि आपको सिमेंटिक एनालॉगी की तरह, यानी कि अगर मैं बात करूं या नंबर एनालॉगी जब हम पढ़ेंगे, कि जरूरी नहीं है कि इनके बीच में जो रिलेशन है वो करेंसी कैपिटल की फॉर्म में ही होगा। आपको फिगर को देख के रिलेशन फाइंड करना है फिगर के बीच में। अब बात करते हैं इस क्वेश्चन के ऊपर। अब यहां पे आपको ये ई और एफ गिवन नहीं है, यहां पे आपको दो फिगर्स गिवन है। अब यहां पे क्या है, आपको पहली फिगर में इस तरीके से शेप दी है और दूसरी फिगर में क्या किया है, इसी शेप में एक एक्स्ट्रा लाइन को ऐड कर दिया गया है। यहां पे जो कंसेप्ट है, जो चीज है, आपको इसी एक, एक चीज से समझ आ जाएगी, इसमें एक एक्स्ट्रा लाइन को ऐड कर दिया गया है। और यहां पे अब जो इनके बीच में आपस में रिलेशन है, वही रिलेशन हमें यहां पे बनाना है। अब ये जो फिगर है हमारे पास, इसमें हमें क्या करना है, हमें वो लाइन को ऐड करना है और इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ये वाली शेप। अब यहां पे आप लोगों को अगर ये चीज समझ आ गई है तो आप लोगों को बता दूं, आप लोगों का 90% ये चैप्टर खत्म हो चुका है। यहां पे हमें बस यही चीज देखनी है, हमें क्या करना है, हमें रिलेशन फाइंड करना है सबसे पहले किन के बीच में, इन दो फिगर के बीच में क्या रिलेशन ऐसा है, और सेम रिलेशन हमें यहां पे अप्लाई कर देना है।
ये आती है हमारी फिगरल एनालॉगी। यहाँ पे ई और एफ नहीं था, यहाँ पे एच और आई नहीं होगा। बहुत सारे बच्चे चीजें करते हैं, गलती कर देते हैं। अगर सिमेंटिक की फॉर्म में होता तो बात अलग थी, अगर उसमें अगर आपको दिया होता तो अलग चीज थी। यहाँ पे जब आपको ये बॉक्स के अंदर बना के दे देगा ना, तो ये आपकी फिगरल एनालॉगी बन जाती है। अब क्वेश्चंस पे आते हैं, स्टार्टिंग में इजी में बात करेंगे। आप लोग जब थोड़े से आंसर कर दोगे फिर थोड़ा सा लेवल में बढ़ाऊंगा, लेकिन इसी में हम लोग यहाँ पे Ssc के आए हुए क्वेश्चंस को, हर एक चीज को यहीं पे डिस्कस कर देंगे। अब सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, क्वेश्चन नंबर वन। ध्यान से देखो, जो मैंने चीज अभी आपको बताई है, आप ही बच्चे इसका आंसर करोगे। मैं सिर्फ आपको जो समझाना था मेन पॉइंट वो मैंने आपको समझा दिया है। अब यहाँ पे क्या है, सबसे पहली चीज क्या फाइंड करनी है हमें, इन दोनों के बीच में रिलेशन देखना है। यहाँ पे जो फिगर है वो हमें इस तरीके से दी है, लेकिन जो जब फिगर इसके साथ रिलेट की गई है तब क्या किया है, इसको यहाँ पे उल्टा कर दिया गया है, या फिर अगर मैं बोलूं इस तरीके से दो ऐड कर दी गई है। ठीक है, ये एक रिलेशन है, बेसिक क्वेश्चन है। अब यहां पे क्या है, यहां पे हमें इस तरीके से गिवन है। अब हमें यहां पे क्या करना है, सबसे पहले तो हमें इसकी मिरर इमेज बनानी है, जो हमें लॉजिक फाइंड करना है। देखो सबसे पहली चीज क्या है, डबल हुआ है, तो जो डबल नहीं है वो तो आपके आंसर होंगे ही नहीं। तो यहां पे ऑप्शन नंबर सी आंसर नहीं है, और डी आंसर नहीं है, ऑप्शन नंबर ए आंसर, और सॉरी ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर नहीं है। ठीक, अब बात करते हैं यहां पे। अब या तो आप लोग देखेंगे आपको ये एक फिगर दिख रही है और आपको एक ये फिगर दिख रही है, लेकिन हमने यहां पे क्या देखा है, यहां पे इसको इसकी मिरर इमेज है या फिर इसको उल्टा कर दिया गया है अगर सिंपल लैंग्वेज में बात की जाए। और ये अगर ऐसा है तो ये इस तरीके से होगा और डबल होगा। कौन सी फिगर है यहाँ पे, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे आपके सामने है और ये आपका आंसर। लॉजिक समझ आ गया है तो आप लोगों को बहुत आसानी होगी। नेक्स्ट पे आते हैं, आप लोगों को और चीजें क्लियर हो जाएंगी। अब देखो यहां पे क्या है, इस फिगर में क्या दिया गया है, जो रिलेशन है, एक ट्रायंगल गिवन है हमें पहले। इस ट्रायंगल की अगर मैं बात करूं, यहां पे भी ट्रायंगल है, तो यहां से पहली चीज क्या क्लियर होगी कि यहां पे भी क्या होगा, एक सर्कल की फॉर्म में होगा, सब में है। ठीक है, नेक्स्ट पे आओ। अब यहां पे क्या है, यहां पे इसको काटा गया है, कितनी लाइनों के साथ काटा गया है, अब पहले एक बार यहां पे ध्यान दीजिएगा। अब इस क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो इसको एक दो तीन लाइनों से यहां पे काटा गया है। अब लेकिन ये किस तरीके से है, सबसे पहले आप देखो यहां पे किस तरीके से लाइंस आ रही हैं, तीन लाइंस। आपको खुद ही इस चीज के बारे में एक आइडिया होने लगेगा। कोई फिगर है जो आपको इस तरीके से काटी हुई दिख रही है? बिल्कुल दिख रही है, ऑप्शन नंबर सी दिख रहा है, तो ये आपका आंसर। बहुत इजी टॉपिक है ये, इसमें कोई ज्यादा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। इसमें बस आपको जो मैंने सिंपल एक स्टार्टिंग में प्रॉब्लम सॉल्व करवाई है उसी से आपके सारे हो जाएंगे। और स्टार्टिंग में मैंने इजी फिगर्स ही रखी हैं, क्यों आपको समझ आएगा। अब देखो ये पहली फिगर है हमारी, इस तरीके से बनी हुई है। यहाँ पे एरो और डॉट हर चीज का ध्यान रखना है। यहाँ पे चारों के ऊपर क्या है, एरो बने हुए हैं, ठीक है। और नेक्स्ट में क्या है, इसको डबल लाइन कर दिया गया है और इसको यहाँ पे तब भी एरो। अब यहाँ पे ये है, अब क्या हम यहाँ पे अगर मैं बात करूं, अगर मैं डबल लाइन करके इस तरीके से बना दूंगा, मान लो सबके ऊपर मैंने एरो भी बना दिए, क्या ये सही होगा? ऑप्शन में कहीं दिख रहा है, ऑप्शन नंबर बी दिख रहा है, ये गलत होगा। फिर से मैं आपको बता देता हूं रीजन क्या है, आप ध्यान से देखना। हमें क्या करना है, पहला स्टेप, कभी भी जल्दबाजी में हमें ये चीजों को इग्नोर नहीं करना है। हमें पहले सबसे पहले इन दोनों के बीच में रिलेशन देखना है। पहला रिलेशन हम लोगों ने क्या देखा यहाँ पे, पहला रिलेशन हम लोगों ने यहाँ पे क्या देखा कि जो हमें फिगर गिवन है, ठीक है, ये जो हमें फिगर गिवन थी इसको क्या कर दिया गया है, डबल कर दिया गया है, ठीक। लेकिन इसको थोड़ा सा टिल्ट भी किया गया है, 45 डिग्री के लिए रोटेट भी किया गया है, तभी आपकी जो फिगर है वो इस तरीके से बनी है। और इस फिगर को भी हम क्या करेंगे, पहले 45 डिग्री के लिए टिल्ट करेंगे, जो कि ऑप्शन नंबर सी में गिवन है। समझ आया? जल्दबाजी में ये क्वेश्चन बहुत गलत होते हैं। नेचुरल केसेस में मैंने आपको बताया है, ये जो रीजनिंग है, जनरल इंटेलिजेंस है, ये बहुत इजी है। किस बच्चे के लिए इजी है? 20 में से 12 क्वेश्चंस आज भी कह रहा हूं वो भी बच्चा करके आएगा जिसने आज तक कभी रीजनिंग पढ़ी भी नहीं है। लेकिन हमें 12 को टारगेट नहीं करना, हमें 20 को टारगेट करना है। इसलिए बेसिक चीजें जो मैं आपको समझा रहा हूं ये पता होना जरूरी है। वैसे ये सेक्शन बहुत ईजी है। नेक्स्ट पे आते हैं। यहाँ पे आप लोग देखो, यहाँ पे क्या है, पहले हमें इन दोनों के बीच में एक रिलेशन फाइंड करना है। अब है क्या ये, बिल्कुल इसकी मिरर इमेज है, ठीक। मान लीजिए इसके बीच में एक मिरर रखेंगे तो इस तरीके से बनेगी। सेम इस केस में क्या करते थे, मान लो यहाँ पे मिरर रखेंगे तो ये कैसा बनेगा, ये हमारा इस तरीके से कुछ बन जाएगा, ठीक। कोई ऑप्शन है यहाँ पे जो आपको देखने को मिल रहा है इन इसी चारों में? देखो एक बार ध्यान से, आपको खुद ही आंसर मिल जाएगा, इसमें कुछ करने की जरूरत हमें है ही नहीं। आपको ये ऑप्शन नंबर डी में दिख जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? अगर यहाँ तक चीजें क्लियर है तो बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट पे आते हैं, आहिस्ता आहिस्ता लेवल बढ़ाऊंगा मैं। अब यहाँ पे देखो इस क्वेश्चन में क्या है। अब इस क्वेश्चन को ध्यान से देखो, समझो, फिर आप लोग इसका आंसर करना। अब यहाँ पे क्या है, बेसिकली क्या चीज है यहाँ पे जो यूज की गई है। अब जरूरी नहीं है कि हर बार जो आपको फिगर यहाँ पे गिवन है वो आपको इसी तरीके से मिलेगा। अब देखो है क्या, इसको समझो। पहले आपको क्या गिवन था, पहले आपको एक ट्रायंगल गिवन है। नेक्स्ट फिगर में आपको एक यहाँ पे स्टार गिवन है, यहाँ पे आपको एक डायमंड शेप फिगर गिवन है और आपको पूछे क्या बनेगी। देखो अब यहाँ पे आपको बताना है कि किस तरीके से होगा, बताओ कौन सी होगी यहाँ पे। अब आंसर हुआ क्या है, पहले एक ट्रायंगल था, एक ट्रायंगल को यहां ऐड किया, एक को उल्टे को कर दिया, ठीक। टेक्निकली देखा जाए तो रिलेशन यहां पे यही है। अब यहां पे एक डायमंड हमारे पास है, अब दूसरे डायमंड को भी मैं यहां पे बना देता हूं। एक तो हमें यहां पे फिगर दिख रही है, ठीक, लेकिन कहीं पे आपको ऐसा दिख रहा है कि डायमंड के अंदर डायमंड या इस तरीके का रिलेशन है, तब आपको बेस्ट सूटेबल के लिए जाना है और ऑप्शन नंबर सी को आप लोग मार्क कर देंगे, ये आपका आंसर ये बन जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट फिगर पे देखो, ये बहुत ईजी है, इसमें तो कुछ डिस्कशन की जरूरत ही नहीं है। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हमें इस तरीके से एक फिगर गिवन है जिसमें दूसरी में हमें यहाँ पे काट दिए गए। अब इसको भी आप लोग बीच से काट दो, कोई फिगर आपको गिवन है, बिल्कुल गिवन है, ऑप्शन नंबर डी आपको गिवन है, तो यहाँ पे ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। मैं भी आपको बेसिक बता रहा हूं, मैं आपको वो भी बताऊंगा जो एग्जाम में कंफ्यूज करते हैं, जो गलत होने के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं। इस फिगर पे आओ, अब इस क्वेश्चन को देखो, यहाँ पे क्या है। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एक ट्रायंगल है पहली फिगर में, दूसरी फिगर में क्या हो गया, हर एक ट्रायंगल के ऊपर एक डॉट बन गई है। अब इसके बीच में अगर मैं बात करूं, ये बहुत इजी फिगर्स हैं, जो मैंने कहा ना बारह क्वेश्चन हर कोई कर सकता है, वो कोई भी कर सकता है। अब इसमें बताओ आंसर क्या होगा। अब बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं एग्जाम में, एक और चीज मैं आपको यहाँ पे बताता हूं, हम लोग देखते हैं क्या है, बहुत ईजी है यार, सारे के ऊपर सर्कल है, पहला ही हमें इस तरीके से दिख जाता है, हम लोग इसको मार्क कर देते हैं। और एग्जाम में मैं आपको बताता हूं होता क्या है, जो भी एजेंसी एग्जाम कंडक्ट करवाएगी, आपको बता दूं, जैसे पहली फिगर आपकी यहां पे बनी होगी, दूसरी फिगर आपकी यहां पे इस तरीके से होगी, आपको पूछा गया होगा कि बताओ भाई इसके बीच में क्या होगा, और पहला ही ऑप्शन ना आपको ये दिख जाएगा, ये खाली वाले में होगा। ऑप्शन लास्ट में आपको जो गिवन होगा ना वो होगा इस तरीके से। और बहुत सारे बच्चे सीबीटी एग्जाम्स में इतनी जल्दबाजी करते हैं, वो सीधा इसको आंसर मार्क कर देंगे कि भैया ऑप्शन नंबर ए आंसर है, ये भी गलत हो जाएगा। हमें हर एक चीज देखनी है, तो इसीलिए ये क्वेश्चन यहाँ पे ऐड है। आप लोगों को जो जो चीजें मैं छोटी चीजें बताता हूँ ना, यहाँ पे देखो इस पर्टिकुलर चैप्टर में ना कोई ऐसी कोई ऐसी रूल नहीं है, कोई ऐसी चीज नहीं है जो मैं आपको समझाऊं। आपको जो चीज समझानी थी वो मैंने पांच मिनट में स्टार्टिंग में समझा दी है। अब जो मैं आपको चीजें बता रहा हूं ना वो ये हैं जो बच्चे एग्जाम में गलत करते हैं। ये आपको एक्सपीरियंस वाला ही एक इंसान सिखा सकता है, जिसने कभी आपको कोई किसी बुक में ये सारी चीजें नहीं गिवन होंगी। ये एग्जाम्स हम लोगों ने सीबीटी दिए हैं, तभी मैं आपको यहाँ पे चीजें बता रहा हूँ। नेक्स्ट पे आते हैं। अब यहाँ पे क्या गिवन है ध्यान से देखो। अब पहले इन दोनों के बीच में रिलेशन देखो क्या है। एक फिगर थी, उसके बीच में एक फिगर के अंदर दोबारा एक फिगर आ गई। अब यहाँ पे क्या है, ट्रायंगल है। अब इसमें होना चाहिए टेक्निकली ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल आना चाहिए। अब कितनी फिगर्स हैं ऐसी, दो फिगर हैं, किसको आंसर मार्क करोगे?
बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पे क्या होगा, सही आंसर। जल्दबाजी में आपको स्टार्टिंग में हो सकता है यहाँ पे ट्रायंगल दे दिया जाए, बीच में ऐसे इस तरीके से आप लोग देखोगे, और अभी हम लोग जैसे फिगरल एनालॉगी कर रहे हैं सॉल्व, ठीक है, अभी हम लोग इस पे काम कर रहे हैं, तो हमें पता है हमारा दिमाग काम ही इस तरीके से कर रहा है कि हाँ यार हमें पहले दोनों के बीच में रिलेशन निकालना है। जब आपको 20 क्वेश्चंस दिखेंगे ना, एक आपको ब्लड रिलेशन का दिख रहा है, एक डायरेक्शन का दिख रहा है, बीच में आपको एनालॉगी दिख जाएगी, और उसमें बाय चांस आपको इस तरीके का दिख रहा है, तब आप गलती करोगे। तो जब वो मैं प्रैक्टिस सेट में आपको कराऊंगा तब तो वो अलग है, मैं आपको उसमें सारा बता दूंगा किस तरीके से टेस्ट को अटेम्प्ट कैसे करना है। नेक्स्ट पे आ जाओ, इस क्वेश्चन पे आ जाओ। अब यहाँ पे आपको ये क्वेश्चन गिवन है, अब इस पे लॉजिक देखो क्या है। अब यहाँ पे जो रिलेशन है ना, अब पहले तो ये फाइंड करो, एक हमें इस तरीके से एरो गिवन है, और हुआ क्या है यहाँ पे, इसने इसको रोटेट कर दिया गया है और इसको डार्क कर दिया गया है, ठीक है। ये छोटी छोटी चीजें हैं। अब यहां पे ये है, ऑब्वियस है, हमें पता है कि ये इस तरीके से बनेगा, और यहां पे स्क्वायर है तो स्क्वायर बना दिया, लेकिन डार्क करके। अब एक ऑप्शन जरूर आपको यहां पे कैसा गिवन होगा, इस तरीके का गिवन होगा, वो क्या हो जाएगा आपका, गलत हो जाएगा। आंसर क्या होगा, आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक। नेक्स्ट पे आ जाओ। अब यहां पे एक कंसेप्ट है, इसको ध्यान से देखो यहां पे क्या है। अब इस क्वेश्चन में, ये जो क्वेश्चन है ना, इसमें बहुत सारा बच्चा गलती करता है, बहुत ज्यादा बच्चे इसमें गलती करते हैं। अब क्या गिवन है यहाँ पे, अब यहाँ पे है हमें दो लाइंस गिवन है, यहाँ पे दो लाइन गिवन है और दो से क्रॉस कर दिया है। अब यहाँ पे हमें तीन लाइन गिवन है, हम कहेंगे अच्छा यार दो से क्रॉस किया है, कोई ऑप्शन है, बिल्कुल है, ये सही हो जाएगा, गलत हो जाएगा। यहाँ पे आप इस चीज को ध्यान रखना, हमें रिलेशन फाइंड करना है और हमें वही चीजें इंप्लीमेंट करनी है। अब इस क्वेश्चन में पर्टिकुलरली क्या चीज गिवन है, ध्यान से देखिएगा। इसमें गिवन है हमें दो लाइंस, और नेक्स्ट में क्या हुआ, दो गिवन थी तो दो से ही काट दिया। अब इसमें कितनी है, तीन लाइंस, सेम रिलेशन फाइंड करना है तो तीन से ही हम इसको काटेंगे। कोई ऑप्शन दिख रहा है तीन लाइनों वाला, जो तीन लाइन को काट रहा है, ऑप्शन नंबर ए यहां पे आपका सही आंसर हो जाएगा। यहां पे यही चीज मैं आपको बता रहा हूं, फिगर एनालॉगी में बहुत कंफ्यूजन भी हो सकती है। अगर सिंपल आने शुरू होगी तो बहुत इजी भी आ सकती है पेपर में, कोई ज्यादा डिफिकल्ट भी नहीं आती। नेक्स्ट पे आ जाओ, आपको और प्रैक्टिस करवाऊंगा, आज ही इसी लेक्चर में सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एक सर्कल है जिसमें दो ऊपर है छोटे सर्कल और दो नीचे हैं। अब यहाँ पे क्या है, दो ट्रायंगल है। अब ये किस तरीके से आएंगे, ऑब्वियसली बात है, या तो नीचे ट्रायंगल इस तरीके से हो सकता है या तो नीचे ट्रायंगल इस तरीके से हो सकता है। इस केस में क्या है, अब बेटर अप्रोच क्या है, हम ऑप्शनल अप्रोच पे जाएंगे। ऑप्शन में देखो किस, इन दोनों में से कोई फिगर दिख रही है, एक दिख रही है आंसर, अगर दोनों होगी तो कंफ्यूजन होगी। समझ आया?
अब ऐसा ना ऐसा ना हो कि आप इसी फिगर को देख के कंफ्यूज होते रहो, कंफ्यूज होते रहो कि यार करना क्या है इसमें, तो हमें पता नहीं सर्कल रोटेट हुए नहीं हुए। ऑप्शनल ऑप्शंस में जाओ, मार्क करो, आंसर पे चले जाओ, खुद पे भरोसा रखो। अब ये क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है और बहुत ही ज्यादा अगर मैं बात करूं पेपर में जो टाइम वेस्ट करवाने वाले क्वेश्चन होते हैं ना उसमें आता है। तो अब आप इसको ध्यान से देखो, पहले इस फिगर को ध्यान से देखो क्या गिवन है यहाँ पे। यहाँ पे हमें एक फिगर इस तरीके से गिवन है, दूसरी फिगर हमें यहाँ पे इस तरह, ये पहली फिगर है। अब हुआ क्या है, इसको क्या कर दिया गया है, रोटेट कर दिया गया है, या फिर मैं बात करूं मेरे मिरर इमेज आ गई है यहाँ पे इसकी, ठीक। और ये जो एरो है ऊपर वाला, इसको क्या किया गया है यहाँ पे, इसको यहाँ पे रोटेट कर दिया गया है। कितने डिग्री रोटेट किया है अब आप लोग कमेंट बॉक्स में बताना। इसको कर दिया गया है ऐसे। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं यहाँ पे आ, किसी भी एरो को आप ले लो, सबसे पहले जो अंदर की तरफ है एरो, अगर मैं इसको बनाऊं ये कैसे बनेगा हमारा, बताओ। किया क्या गया है, रोटेट किया गया है, कितने डिग्री, इस पूरी फिगर को कितने डिग्री रोटेट किया गया है। पहले तो आप लोग ये देखो, इस कंप्लीट फिगर को देखो कि कितने डिग्री इस फिगर को रोटेट कर दिया गया है, या ये फिगर ऐसी कब बनेगी। आपको ये रिलेशन फाइंड करना है और अगर आप लोगों ने ये रिलेशन फाइंड कर दिया तो आपका आंसर इसमें आ जाएगा, ठीक। अब किया क्या गया है, मान लो इसको करते हैं, मान लो इसको पहले उल्टा किया है, मिरर इमेज इसकी अगर मैं बनाऊंगा तो ये हमारी कुछ बनेगी इस तरीके से, ठीक। मिरर इमेज वाले क्वेश्चन भी मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद क्या किया गया है, इसकी यहाँ पे मिरर इमेज बना दी गई है, यानी कि ये बनी है हमारी कुछ इस तरीके से, यही फिगर है। यानी कि पहले इसको उल्टा करो फिर इसको दोबारा मिरर इमेज। अब इसकी मिरर इमेज कैसे बनती है, आप लोगों को ये चीजें मैं सिखाऊंगा तो आप लोगों को क्लियर होगा चीजें। अगर हम इसकी मिरर इमेज बनाते हैं, थोड़ा क्लियर कर देता हूं क्योंकि ये क्वेश्चंस पेपर में टाइम वेस्ट करते हैं। टाइम वेस्ट भी किस तरीके से करेंगे, आप लोग सॉल्व करते रहोगे, देखते रहोगे कि लॉजिक क्या है, किस तरीके से बन रहा है। मान लो इनके बीच में मिरर अगर मैं रखता हूं तो ये किस तरीके से बनेगी। अब एक तो ये फिगर भी थोड़ी सी उल्टी है, एक सेकंड रुको, मैं इसको बना के दिखाता हूं आपको, एक मिनट, ठीक है। तो पेन भी हमारे उल्टे आ रहे हैं, ठीक। ये मान लीजिए यहाँ पे अगर मिरर रखा है तो ये फिगर कैसी बनेगी, ये फिगर आएगी इस तरीके से, इस तरीके से अंदर की तरफ होगा बेंट, और ये आपका एरो सीधा चले जाएगा ऊपर, और ये जो एरो आपका ऊपर की तरफ है नीचे की तरफ हो जाएगा आपका, ठीक है, और ये आपकी फिगर कुछ इस तरीके से बनेगी। ठीक है, अब इस केस में क्या है, इसको दोबारा इस तरीके से इसकी मिरर इमेज बनाई गई है, यानी कि ये कैसा बनेगा आपका, ये आपका जो ये एरो है ये आपका इस साइड चले जाएगा, ये एरो आपका ऊपर की तरफ आ जाएगा। बस इतना बना के देख लो, क्या आपको कोई फिगर ऐसी दिख रही है तो आंसर मार्क कर देना। ठीक, आपको खुद ब खुद आंसर क्लियर हो जाएंगे। कौन सी फिगर आपको इसमें ऐसी दिख रही है, ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है। ये एरो ऊपर की तरफ है, ये नीचे की तरफ है, और किसी में है नहीं है, तो आपके यहाँ पे ये आंसर। आपको बस देखना है, इनके बीच में रिलेशन फाइंड करना है, फिर उसी ही अकॉर्डिंग यहाँ पे रिलेशन बनाना है। नेक्स्ट पे आ जाओ, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे आ जाओ इस पे। अब यहाँ पे देखो ये क्वेश्चन भी बहुत इंटरेस्टिंग है। अब क्या क्वेश्चन है इसको देखो। अब ये एक लॉजिक बनाना अगर आपने चीजों को पढ़ा है तो आसान होगा। अब एक फिगर हमारे पास ये है जो कि क्या हो गई यहाँ पे, ये हो गई। अब ये क्या रिलेशन हुआ देखो ध्यान से, पहले एक अटेम्प्ट आप लोग करो, वीडियो को पॉज करो, आंसर करने की कोशिश करो, आप लोग कर दोगे मुझे पता है, अगर ध्यान से समझ रहे हो तो आप इसका आंसर कर दोगे। अब हुआ क्या है ध्यान से पहले देखो। अगर मैं बात करूं इस शेप की, कितनी साइड्स है इसमें, एक दो तीन चार पांच, इसमें कितनी होगी, एक दो तीन चार, यानी कि साइड्स को माइनस वन कर दिया है, यानी कि यहां पे क्या है, चार साइड्स हैं तो यहां पे ट्रायंगल होगा। ठीक है, पहले केस में तो जो फिगर में ट्रायंगल नहीं है उसको हटा दो। ठीक, अब यहां पे ये जो डॉट है कितने हैं, एक दो, इसमें क्या हो गया डॉट दूसरी फिगर में एक बढ़ गया, एक दो तीन, इसमें कितने हैं दो, इसमें कितने होने चाहिए, इसमें होने चाहिए तीन। अब वो फिगर इस तरीके से हो या जैसे भी हो, तीन फिगर वाली डॉट है, बिल्कुल है आंसर। समझ आया? आया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आया तो आ जाएगा। नेक्स्ट पे आओ। अब यहां पे ये फिगर को देखो, ये मैं आपको दे रहा हूं होमवर्क। पहले आप लोग इसको एक बार एक पेज में मार्क कर देना, वीडियो के एंड में मैं आपको इसका आंसर दे के जाऊंगा, ताकि आप लोग चेक कर लेना कि आपका सही हुआ या नहीं हुआ। अभी हम यहाँ पे इसको डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है। करने को हम कर सकते हैं, इतना डिफिकल्ट ये है नहीं, इसमें भी आप लोगों को बेसिक चीजें ही है जो आपके सामने है। तो आप लोग इसको पहले एक ट्राई करो, देखो क्या रिलेशन और क्या, और ये क्वेश्चन जो है ना ये टाइम वेस्ट करते हैं कई बार पेपर में इस तरीके के क्वेश्चंस, बट ये इजी होते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, इसका आंसर मैं आपको दे के जाऊंगा। चलो मैं आपको बता देता हूं, इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए है। आप लोग बताना कि आप लोगों का सही हुआ या गलत, गलत हुआ तो इसको खुद एक ट्राई करना। नेक्स्ट पे आ जाओ। अब यहाँ पे क्या है, एक इस तरीके की फिगर है, ये Ssc में क्वेश्चन पूछा गया है, वहीं से डायरेक्ट लिया है मैंने। अब यहाँ पे क्या है, आपके सामने चार जो है अंदर हमें क्या दिखने को मिल रहे हैं डॉट्स, इसमें कितने हो गए तीन, इसमें कितने हैं एक दो तीन चार, देखो नीचे तीन वाला कोई है। सबसे पहली चीज जो आप चेक करोगे, है, दो हैं, ठीक, तो बाकी तो हटा दो, सीधा हटा दो। अब नेक्स्ट केस में हुआ क्या है, अब हमने देखा है कि यहाँ पे जो फिगर ये है उसी तरीके की फिगर यहाँ पे है, और तो या ऑब्वियस है जो फिगर यहाँ पे है उसी तरीके की फिगर यहाँ होगी, तो ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर। ज्यादा इसमें सोचना ही नहीं है, आपको बेसिक खुद पे भरोसा रखना है। अब इस पे आ जाओ। अब इसमें क्या है, कोई अगर मैं इस फिगर को बनाऊं, थोड़ा सा मैं आपको क्लियर करके दिखाता हूं। पहली फिगर में क्या है, ऊपर आपको एक आ, दिख जाएगा सर्कल की फॉर्म में, नीचे आपको दिख जाएगा ट्रायंगल, और यहाँ पे आ गया आपका ये स्क्वायर। अब रिलेशन में क्या हुआ है, उसमें ये सब डार्क है, बाकी सब ठीक। बट दूसरे केस में क्या हुआ, दूसरे केस में क्या हुआ, फिगर आपकी सेम रही, ये जो डार्क पोर्शन था ये लाइट हो गया और जो लाइट पोर्शन था वो डार्क हो गया। अब सेम यहाँ पे क्या होगा, वही चीज जो वहां पे इंप्लीमेंट हुई है, तो यहाँ पे आप लोगों को खुद ही आंसर पता चल जाएगा। ये बहुत आसान क्वेश्चन है, आप इसका आंसर बता सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए आपको देखने को मिल रहा है। ये फिगर एनालॉगी में है। नेक्स्ट पे आते हैं यहाँ पे। अब एक हमें फिगर गिवन है इस तरफ, इस फॉर्म में, और इसका रिलेशन बनाया गया है, ये एक्स है, क्रॉस है, इस तरीके से। अब ऑब्वियस ही बात है, अगर मैं इसको रोटेट करूंगा, मान लो मैं इसको 90 डिग्री रोटेट करता हूं क्लॉकवाइज, तो हमें सीधा सीधा ये फिगर मिल जाएगी। अब इसको मैं अगर 90 डिग्री रोटेट करता हूं तो मुझे क्या मिल जाएगा, मुझे सीधा ये ऐसी फिगर एक मिल जाएगी। तो इसमें ज्यादा कुछ भी डिफिकल्ट आपको बता दूं नहीं है। ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर। पेपर में ये एक से दो क्वेश्चंस आते हैं और बहुत आसान होता है। अब देखो इस फिगर में क्या है, अब ये आप लोग देखो, अब अब आप लोग इसको वीडियो को पॉज करके सॉल्व करना खुद शुरू कर सकते हो। मैं मान के चल रहा हूं कि आप लोग इसका आंसर सही करोगे। नेक्स्ट पे आ जाओ, पहले इस पे एक बार हम बात करते हैं। एक सेकेंड रुकना आप लोग, ठीक है, एक मिनट रुकना यहाँ पे, एक सेकेंड, एक सेकेंड, थोड़ा सा यहाँ पे एक सेकेंड वेट करिएगा जी। आप लोगों ने अभी तक आई होप इसको सॉल्व कर दिया होगा। अब बताओ पहले आप लोग इसका आंसर क्या होगा, इस इस फिगर का आंसर क्या होगा, कहाँ गई फिगर, हाँ ये है। अब इसमें क्या हुआ है, अब देखो इसमें पहली चीज क्या है, जो लास्ट फिगर है इन्होंने इसको छेड़ा भी नहीं है। ये इस तरीके से था, इसको ऐसे कर दिए, ये जो ऐसे था इसको ऐसे कर दिए।
अब यहाँ पे स्क्वायर है, यानी कि लास्ट में तो स्क्वायर ही रहेगा। कितने फिगर ऐसी हैं जिनमें लास्ट में स्क्वायर है, पहले तो आप लोग वो देखो। सिर्फ एक फिगर आपको देखने को मिल रही है जिसमें लास्ट में स्क्वायर है, मार्क कर दो आंसर। इतना कॉन्फिडेंस रखना। बट इसमें क्या है, ये जैसे इस फिगर को यहां ले गए, इसको यहां ले आए, आपका भी ये यहां चला जाएगा और ये ट्रायंगल पहले आ जाएगा। है बिल्कुल सेम है, आसान है, बहुत आसान है। नेक्स्ट पे आओ। अब इस फिगर में बात करते हैं, अब हुआ क्या है। अब इसको देखो ध्यान से, इसको सॉल्व करो। अगर आप लोगों ने ये सॉल्व कर दिया, मैं मान के चलूंगा आपका ये चैप्टर खत्म है, ये टॉपिक खत्म है। अब इसमें क्या है, अब इसमें क्या है, एक पेंटागन है, यानी कि कितनी साइड्स है टोटल, पांच। हुआ क्या, पेंटागन अंदर चला गया, लेकिन बाहर कितनी साइड्स हैं, चार। अब ये चार और पांच के बीच में भी एक लिंक है। अब ये पांच साइड थी, यहां चार हो गई, यहां चार साइड है तो मान के चलो अंदर कितनी हो जाएगी, यहाँ पे तीन साइड, जिसके अंदर ये आपका डायमंड या रोम्बस या स्क्वायर जो भी आप कहना चाहते हो, यानी कि एक ट्रायंगल बनेगा, उसके अंदर अब एक फिगर जाएगी। अब वो फिगर कैसी जाएगी, या ऐसी होगी या ऐसी होगी। अब आप बताओ, देखो इस फिगर को क्या किया है, रोटेट किया है। अब यहां पे देखना, इसको 90 डिग्री रोटेट किया है, इसको 90 डिग्री रोटेट करोगे ये ऐसी बन जाएगी। इसको अगर मैं 90 डिग्री रोटेट करूंगा ना, ये तब भी आपकी ऐसी ही बनेगी। समझ आया? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। बहुत बार इस लॉजिक को क्रैक करने के बाद भी कि कितनी साइड माइनस है, तब भी बच्चे गलत कर देते हैं, तो यहां पे इस चीज का ध्यान रखना। नेक्स्ट पे आओ, इस क्वेश्चन पे बात करते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे ये क्वेश्चन आपके सामने है, इसको किस तरीके से करना है देखो, समझो, आंसर बताओ। ये थोड़ा सा एक अच्छे लेवल का क्वेश्चन है, आपको चीजें जो है वो क्लियर हो जाएंगी अगर आप लोग इसका आंसर कर दोगे तो। बताओ कैसे होगा इसका। अब हुआ क्या है, देखो ट्रायंगल यहां चला गया, ये यहां आ गया और ये हमारा ऊपर चला गया, यानी कि एक तो इनका सीक्वेंस जो है वो शिफ्ट हुआ है, जो पहले पे था वो दूसरे पे चला गया। यानी कि मान लो यहाँ पे जो फिगर होगी जो कोई भी, वो ट्रायंगल की फॉर्म में होगी। क्यों? क्योंकि ये यहाँ आएगा। अब देखो कौन सी फिगर है जिस जिसमें ट्रायंगल है, एक दो तीन चार, ये नहीं है, इसको हटा दो। ठीक, पहला लॉजिक। दूसरा लॉजिक क्या है, अब ये नीचे जाएगा। अब देखो पेंटागन कहाँ पे, लास्ट में है, सभी में है। चलो अब यहाँ पे क्या है, ये आ, टॉप पे कौन सा जाएगा, ये जाएगा, तो सभी। अब बताओ यहाँ पे आगे क्या करना है, एक ऑप्शन तो एलिमिनेट हो गया, ये क्या हो गया, उल्टा हो गया यहां आने पे, यानी कि ये ट्रायंगल जो है ये भी सीधा हो जाएगा। तो सीधा ट्रायंगल कितनी फिगर में है, इसमें है, इसमें नहीं है, हटा दो।
ठीक है, बाकी तीन में है। आहिस्ता आहिस्ता करोगे ऑप्शन एलिमिनेशन से तब भी आपका आंसर जो है वो आ जाएगा। नेक्स्ट पे आओ। अब यहाँ पे क्या हुआ है, ये जो फिगर थी हम लोगों ने देख लिया, ट्रायंगल जो था जब वो नीचे गया वो भी रोटेट हो गया, यानी ये जब जाएगा ये भी आपका क्या हो जाएगा इस तरीके में, नहीं यहाँ पे रोटेट करेगा। तो ऑप्शन यहाँ पे आपको इनमें से एक मिलेगा। कितने डिग्री रोटेट किया था ट्रायंगल हमारा, ट्रायंगल यहाँ पे उल्टा हो गया। यहाँ पे ऑप्शन भी थोड़े हमारे से उल्टे सीधे हैं, आ, इसमें थोड़ी सी गड़बड़ है फिगर में थोड़ी सी। आ, चलो इसके अलावा अगर हम बात करते हैं हमारा जो पेंटागन है वो रोटेट हुआ है, सॉरी सॉरी ये पेंटागन हमारा रोटेट हुआ है कितने डिग्री, 90 डिग्री पे, तो यानी कि ये भी 90 डिग्री पे रोटेट होगा, यानी कि ये इस तरीके से जाएगा पेंटागन। कितने में है, दो ऑप्शंस में है, ये भी आपका हट जाएगा। अब बचा क्या हमारे पास यहाँ पे लास्ट, ये इसने भी फ्लिप मारा है तो ये जो है जो टॉप पे जाएगा तो ये भी फ्लिप मारेगा, यानी कि ऊपर जो होगा वो होगा खाली और नीचे जो होगा वो होगा डार्क। ऊपर जो है खाली, नीचे जो होगा डार्क। तो ये हमारा आ गया आपका आंसर, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे होगा आपका आंसर। नेक्स्ट पे आते हैं, थोड़ा सा और लेवल को बढ़ाते हैं। अब यहाँ पे देखो क्या है, अब इस क्वेश्चन को देखो, आप लोगों को और चीजें जो है वो क्लियर होना शुरू हो जाएंगी आहिस्ता आहिस्ता। बताओ क्या क्वेश्चन है ये। अब इनके बीच में लिंक हमें फाइंड करना है, इनके बीच में लिंक फाइंड कर दोगे तो आप लोगों को बहुत एक आसानी हो जाएगी आंसर करने में। बताओ क्या लिंक है इन दोनों के बीच में, बताओ। अब हुआ क्या है, इस फिगर के अंदर क्या चला गया है, ट्रायंगल, ठीक, जो एक लिंक हमें देखने को मिल रहा है रिलेशन के फॉर्म में, और बीच में एक पेंटागन ऐड कर दिए गए। पेंटागन कहां से है वो देखेंगे। अब इस केस में क्या होगा, इस पेंटागन की फिगर के अंदर क्या चला जाएगा, पहले तो एक स्क्वायर। कितनी फिगर ऐसी है जिसमें आपको ये देखने को मिल रहा है। सबसे पहले तो पेंटागन के अंदर स्क्वायर कितनी जगह पे आपको देखने को मिल रहा है, पेंटागन के अंदर स्क्वायर। अब बीच में ये साइड वाला लॉजिक क्या है तो बता देता हूं, फोर प्लस वन फाइव, तो यहाँ पे कितनी है हमारी साइड जो पेंटागन की थी फाइव प्लस वन सिक्स, यानी कि बीच में क्या आएगा, हेक्सागन आएगा। हेक्सागन है, जाने की जरूरत ही नहीं है, ऑप्शन एलिमिनेशन से हमारा ये आंसर निकल गया। ये एक लेवल ऊपर के क्वेश्चंस है जो कि टाइम वेस्ट करते हैं एग्जाम में। नेक्स्ट पे आओ। अब यहाँ पे क्या है, देखो यहाँ पे एक फिगर हमें गिवन है इस तरीके से, दूसरी फिगर हमें यहाँ पे गिवन है यहाँ, और ये मतलब सेम ही फिगर है। पहले इसको क्या कर दिया गया है, पहले एक बार इसको 90 डिग्री रोटेट किया है एंटी क्लॉकवाइज, और जो उसके बाद आई है उसको एक एंटी क्लॉकवाइज है और एक क्लॉकवाइज है। अब यहाँ पे क्या फिगर है, ये हमारी फिगर बनती है, ये ऐसी फिगर है, सेम इसको बनाएंगे। पहली चीज तो देखो क्या है कि जो भी हमारी फिगर होगी ना ये दोनों में होगा सेम। तो देखो ऑप्शन एलिमिनेशन पे जाओगे तो इसी इकलौती फिगर में दोनों सेम है। ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर।
ठीक, नेक्स्ट पे आओ। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है, आप ध्यान से समझना, आपको यहाँ पे चीजें और क्लियर हो जाएंगी। बताओ अब यहाँ पे क्या आंसर होगा, बताओ। अब यहाँ पे क्या है, एक सर्कल गिवन है और यहाँ पे एक ट्रायंगल गिवन है और बीच में कुछ लाइन से इसको काटा हुआ है। अब यहाँ पे क्या है, एक सर्कल गिवन है, यहाँ पे एक दो तीन चार पांच से पांच लाइनों से इसको काटा हुआ है। अब क्या रिलेशन होगा यहाँ पे, देखो जो इसकी लाइंस बीच में है उसको मिला के, तीन लाइंस को मिला के ये बीच वाली जो लाइंस है ट्रायंगल बनाया गया है। वैसे ही अगर ये पांच लाइंस को मिलाएंगे क्या बनेगा, पेंटागन बनेगा। अब आपको यहाँ पे जो एक और रूल मैं बताऊंगा जो किसी बुक में नहीं है, इन क्वेश्चंस को क्या करना है, अगर एग्जाम में 10 सेकंड के अंदर अंदर आपको इसका लॉजिक स्ट्राइक किया कि इसमें ये लॉजिक है, आप इसको क्या करोगे, अटेम्प्ट। अगर मान लो आपको इसमें इन figural एनालॉजी के क्वेश्चन में 15 सेकंड से 1 सेकंड भी ज्यादा लगा, यानी कि 16 सेकंड भी अगर लगे, इस क्वेश्चन को आप उसी टाइम कर देंगे स्किप, या फिर आप कर देंगे मार्क फॉर रिव्यू, या आपको किसी बुक में नहीं मिलेगा। अब होगा क्या मैं आपको बताता हूं। देखो मान लो आपके पेपर में 20 क्वेश्चन है या 25 क्वेश्चन है, आप पहले बाकियों को, हमेशा रीजनिंग को करने का तरीका क्या है, मुझे बहुत सारे बच्चे कहते हैं यार रीजनिंग हो जाती है लेकिन टाइम लगता है। देखो टाइम क्यों लगता है मैं बताता हूँ आपको। जिन क्वेश्चंस को लॉजिक स्ट्राइक कर रहा है आप उसको साथ साथ में अटेम्प्ट करते चलो। जिसका जैसे मान लीजिए इस क्वेश्चन में आपको टाइम लग रहा है या आपको लॉजिक स्ट्राइक नहीं हो रहा, आप स्किप कर दो। आप पहले सारा पेपर खत्म कर दो, सारा रीजनिंग आप खत्म कर दो, उसके बाद, या फिर अगर आपका पेपर मान लीजिए Ssc सीजीएल है, VLW है, पंचायत सेक्रेटरी, आप सारा पेपर खत्म कर दो, quant, reasoning, English, general awareness सब खत्म कर दो, इन क्वेश्चंस को मार्क फॉर रिव्यू ही रखो। मान लो पेपर आपका खत्म हो गया, आपके पास 2 मिनट बचे हैं, 1 मिनट बचा है, आप क्या करो, सीधा इन क्वेश्चंस पे आओ। उस टाइम आप जब इस क्वेश्चंस पे आओगे, आपने अगर पेपर में 60, 70%, 80% पेपर को अटेम्प्ट कर दिया है, आपको मैं आज भी ये चीज कहता हूं गारंटी के साथ, आप Mock Test दोगे तब भी ये चीज अप्लाई करना, आप इसको 110% लॉजिक को स्ट्राइक करोगे विद इन 5 टू 10 सेकेंड्स। आपको खुद ये चीज स्ट्राइक होगा। होता क्या है, एग्जाम में प्रेशर ज्यादा होता है, बच्चों को प्रेशर हैंडल करना नहीं आता। 99% बच्चे एस्पिरेंट जो एग्जाम देते हैं उनको एग्जाम प्रेशर हैंडल करना नहीं आता। ये भी मैं आपको आज एक फिगर बता रहा हूँ। अब ये जो चीजें हैं ये हम लोगों ने किसी बुक्स में नहीं सीखी है, कोई टीचर आपको नहीं सिखाएगा, ये हम लोगों ने हर बार पेपर दे दे के चीजों को सीखा है। Ssc सीजीएल को अगर आप लोग टारगेट करते हैं, अगर आप लोग पेपर को 55 मिनट में पूरा पेपर खत्म नहीं कर देते तो आप लोग Ssc सीजीएल टायर 1 के लिए बने ही नहीं है। आप लोगों को और मेहनत की जरूरत है, तो ये चीजें आपको सीखनी पड़ेंगी। ठीक है, नेक्स्ट पे आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन में अब देखो यहाँ पे क्या लॉजिक है। अब हुआ क्या है, अगर आप आपको ना ये चीजें खुद ट्राई करेंगे, ये फिगर बाहर चली गई है और ये अंदर आ गई। अब यानी कि एक ट्रायंगल के अंदर क्या मिलेगा, एक हेक्सागन मिलेगा। अब ट्रायंगल के अंदर हेक्सागन आपको कहां दिख रहा है, यहाँ पे दिख रहा है आंसर।
और यही अगर मान लो मैं आपको क्वेश्चन नंबर वन में दे देता, आप लोग सोचते रहते कि करना कैसे है। तो लास्ट क्वेश्चन आप लोगों को यहाँ पे आ गया होमवर्क। बेसिक क्वेश्चन है, ज्यादा इसमें डिफिकल्ट नहीं है। एक स्क्वायर के अंदर एक सर्कल है और फिर है एक यहाँ पे। अब हुआ क्या है, सर्कल के अंदर तो ये रहा है और ये फिगर इसके अंदर आ गई, यानी कि ये आपकी फिगर ऐसी रहेगी, अंदर एक पेंटागन आ जाएगा। कहां पे है स्क्वायर के अंदर, कहां पे है सर्कल, पेंटागन, आंसर। इस स्पीड में आपके आंसर आने चाहिए। अब आपका होमवर्क क्या है, कहीं पे भी जाओ, कहीं से भी क्वेश्चंस को उठाओ, सॉल्व करो। आपको गारंटी मैं देता हूं कि आप लोग मैक्सिमम क्वेश्चंस को खुद सॉल्व कर लोगे। इसमें जो चीजें समझने वाली थी वो ज्यादा नहीं थी, आपको 90% सिलेबस तो यहीं से समझ आ गया होगा जो ये पहला क्वेश्चन हम लोगों ने सॉल्व किया। बट आप लोगों से यहाँ पे रिक्वेस्ट ये है कि चीज़ों को समझो, चीज़ों को समझने के बाद जो मैं बीच में कुछ चीज़ें ऐसी बताता हूँ जो किसी बुक में नहीं मिलेगी, जैसे क्वेश्चन को स्किप करना अपने आप में ही एक आर्ट है, ये भी मैं आपको बताता हूँ, ये हर किसी के बस की बात नहीं है। पेपर में क्वेश्चन को स्किप करना कई बार बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। बहुत सारे बेसिक क्वेश्चन को एग्जामिनर कई बार थोड़ा सा एक टच देके छोड़ देता है, जिसमें आप लोग डेढ़ दो ढाई मिनट वेस्ट कर देते हो, और एग्जामिनर ने वो क्वेश्चन में डाला ही इसलिए होता है कि आप टाइम वेस्ट करो। तो ये तो था आज का हमारा एक काफ़ी इंपॉर्टेंट लेक्चर। नंबर एनालॉगी को हम लोग जल्दी करेंगे, और जो बच्चे चाहते हैं कि उनको एक Complete Course मिल जाए तो आपको VLW का Complete Course TRIPLE S की ऐप में मिल जाएगा, आप लोग वहां से तैयारी कर सकते हैं। 1350 वैकेंसी से ज़्यादा आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। और साथ ही साथ जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं Finance अकाउंट असिस्टेंट JKPSI की, आप लोगों से भी रिक्वेस्ट है कि इन टेस्ट को एक्चुअल एग्जाम समझ के टेस्ट दो। ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ टेस्ट देने के लिए टेस्ट देने हैं, आपको इंप्रूव करने के लिए टेस्ट देने हैं, वरना इन टेस्ट को देने का कोई फायदा नहीं है। आप बेशक मत दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता आप लोग, लेकिन मेहनत करते रहो, खुद पे फोकस करो, जितना कर सकते हो उतना करो, क्योंकि एग्जाम बहुत जल्द हो जाएंगे, तो ऐसा ना हो कि आप लोग बाद में वेट ही करते रह जाएं सही टाइम का, क्योंकि सही टाइम हमेशा अभी होता है, आज होता है, इसी टाइम सही टाइम है। अगर आप लोग चीजें कल पे फेंक रहे हो तो वो कल कभी नहीं आएगा। Okay guys, bye bye, take care, all the best. मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। आई होप आपको लेक्चर पसंद आया होगा। अगर लाइक पसंद आया तो इसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स का शेयर करें, और इस चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें। Okay guys, see you soon, bye bye, take care.